एक लड़के के एक्सिडन के बाद वा उपने होस्पिटल की खिटकी से एक ब्यूटिफुल सी लड़की को देखता है देखते हुए उसने नोटिस किया कि उस लड़के ने किसी का मर्डर कर दिया है कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब एक स्टेंजर का उसे मैसेज आने लग जाता है उसे उस मर्डर के बार में सब कुछ पता था अब आगे क्या होगा ये इस मूवी की मिस्ट्री है हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको 2017 की एज ओफ इनोसंस ये मिस्ट्री थिलर मुवी एक्स्प्लेंट करने वाला हूँ इसमें अलग-अलग ट्विस्ट और टर्न साथ है तो अंदक इस वीडियो को ज़रू देखेगा अब बीना किसी दरीके एक्स्प्लेंशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हम हमारे मेन क्यारिक्टर कैंग से इंट्रोड्यूस होते है कैंग 19 अर्स है उसे अपने बाइक पर अलग-अलग प्लेसेस पर जाना अच्छा लगता है उसका मानना है हमें लाइफ में जो भी चीज़ करनी है जो भी चीज़ चाहिए वो जल्दी से कर लेनी चाहिए बाद में हमें पच्टाना न पड़े आज भी हो कही जा रहा था तब आचाना से आगे के गाड़ी से एक टायर नीचे गीरा ये कैंग के गाड़ी पर आ रहा था तो इस वज़े से उसका बैलन्स चला गया नीचे गिरकर उसका एक्सिडन्ट हो जाता है इसके बारे में उपने पैरेंट्स को बता कर वरी करवाना नहीं चाहता था तो उपने फ्रेंड्स को उसने कॉल किया उसके फ्रेंड्स उसे हॉस्पिटल में एनमिट करकर उसका बहुत खैया रखते है इन फ्रेंड्स में एक लड़की है जिसका नाम है जूली है पर हम इसे जूली बुलाएंगे क्योंकि ये सारे नाम कॉम्लिकेटर ना हो जाए जूली के साथ उसका फ्रेंड भी था जिसका नाम था जाओ उसके फ्रेंड्स ने उसे कहा कि तुम्हें इस तरह के से इतना जाता घूमना नहीं चाहिए वो उन्हें भी वही बात बताता है कि लाइफ में हमें कुछ भी रिग्रेट नहीं करना चाहता उसके बेड के पास और एक पेशेंट था इस ओल्ल मैन को टाइपटीज बीपी है वो हमेशा होस्पिटल में रहता है उन्हें मेडिसिन देने के लिए एक नर्स है और ओल्ल मैन उस पर भी लाइन मारा था निकसिन में हम देखते हैं कि जूली कैंग के पास आई हुई थी एक्च्वल में उसे बहुत लाइक करती है पर कैंग को इसके बारे में पता नहीं जूली ने उसे का कि तुम्हें थैंक्फूल होना चाहिए कि एक मेडिकल स्टूडन तुमारी फ्रेंड है कैंग ने उसे का तुमारी इरिंग बहुत ही ब्यूटिफूल लग रही है ये सुनकर जूली को बहुत अच्छा लगता है आज क्यल कैंग इस हॉस्पिटल में बहुत जादा बोर हो रहा था तो खिटके से हमेशा पाहर देखता है सामने एक बड़ा सा घर था उसमें उसने देखा तो एक बहुत ही ब्यूटिफूल सी लड़की थी ये हमारी और एक में गारेटर है उसका नाम है जी है कैंग उसे देखकर बहुत इंट्रेस्टेड हो गया उससे सही से देखनी पा रहा था तो अपने फ्रेंड को कॉल लगा कर उससे एक स्कोप मंगा लेता है स्कोप मिलने के बाद कैंग हमेशा उसे देखने लग गया वो वंडर करता है कि उसका आवास कैसा है उसका नेचर कैसा है क्या उसका कोई बाफ्रेंड होगा उसे अपने मोबाइल पर एक मैसेज आया जो एक स्टेंजर से था वो उससे बुछता है कि तुम हो कौन स्टेंजर ने कहा मैं तुम्हारे पास के कैफे से ही बोल रहा हूँ कैंग को एक मैसेज़स बहुत ही कैजूल लगे एक दिन जब वो घर पर नजर अगरा था तो उसने नोटिस किया कि एक आदमी घर के बाहर से अंदर देखता है को उन पर स्पाय करकर वहाँ से चला गया था घर के बाद जो कैफे है यही बड़ी आदमी काम करता है फिर इसे रात में कैंग जिया के घर पर देख रहा था तो वो नोटिस करता है कि उसके मदर और फादर में फाइट चल रही थी इस फाइट में फादर ने मदर को नीचे गिरा दिया इसके बाद मदर और जिया यह उसके रूम में गए ये कुछ डिसकस कर रहे थे जिया फिर फिर से अपने फादर के पास आई उसके पास एक शार्प अबजेक्ट था वो अपने फादर को मारने वाली थी तबी उस ओल्ड मैन ने कैंग से उसका स्कोप ले लिया कैंग क्या देख रहा है जिया और उसकी मदर ये बलड को साफ कर रहे थे ये देखकर कैंग को बहुत ही शौक लगता है अगली दिन उसने और भी नज़र रखी फिर से कॉफी शॉप वाला आदमी घर के बाहर आया था कैंग के वास उसके नर्स उसका चेक अप करने के लिए आई तुम आगे के घर पर नज़र रख रहे थे ओल्ड मैन ने मुझे बताया मैं समझ सकती हूँ आगे के घर में जो लड़की रहती है वो बहुत ही ब्यूटिफुल है नर्स के जाने के बाद कैंग ने फेसे नज़र रखी जिस कारबेट पर बलड पड़ा था उस कारबेट को धोने के लिए भेजा जाता है राद में कैंग को अपनी इंजोरेस की वज़े से ज़रा पेन होने लग जाता है उसने नर्स को बुला है पर नर्स आसपास नहीं थी तो खुच चल कर उसे ढूनने लग जाता है उसने एक रूम में देखा कि नर्स किसे के साथ इंटिमेट हो रही है ये वही आदमी है जो नीचे का कॉफी शॉप चलाता है कैंग को ठीक लगने के बाद राद में फिर से उसने जिया के घर पर देखा जिया एक बैग घसीटे घसीटे लेकर जा रही थी घर के पास की कंस्ट्रक्शन साइट में उसने इस बैग को गार दिया अगले दिन कैंग के फिरेंड उसे मिलने के लिए आये हुए थे उनसे कहता है मुझे जरा बाहर घुमने के लिए जाना है वो construction site पर आया और देख लेता है कि जिया ने जिस bag को काड़ा था वो safe है या नहीं order देते हैं वो cafe owner से उसने बात की उसने जिया के बारे में उससे पूछा वो कहता है क्या तुम उस घर के लोगों को जानते हो मैंने सुना कि उनके घर में बहुत सारे जगड़े चलते है cafe owner कहता है कि मुझे इसके बारे में कुछ भी पता नहीं है कैंग जब फिर से hospital में आया तो नर्स उसे कहती है तुमारा room हम change कर रहे है कैंग बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है कैंग कहता है कि मुझे इसी room में रहना है अगर तुमने मुझे यहाँ रहने नहीं दिया तो तुमारे और तुमारे boyfriend के बारे में मैं hospital के management को बटा दूँगा नर्स मान नहीं रही थी कैंग कहता है कि अगर मैं उस room में नहीं रह सकता तो मुझे रहना ही नहीं है वो फिर वहाँ से डिस्चार्ज ले लेता है और घर पर ही आराम करता है घर वपर भी जूली उसका खैल रख रही थी घर वपर उसे एक mail मेलता है जिसमें लिखा है कि मुझे पता है कि तुम क्या कर रहे हो तुम डेंजर में हो कैंग जिया को बहुत लाइक करता है मर्डर के बाव जूद वो उसे प्रोटेक करना चाता है अब इसके बाद थोड़ी दिन बीत कहे कैंग का प्लास्टर निकल चुका है वो फिर डारेक्ली जिया के घर के बाहर ही आता है जिया आज अपने वर्क के लिए ज़रा लेट हो चुकी थी तो उसे उसके घर का सिक्यूरिटी कार्ड नीचे गिर गया ये कैंग ने देखा और ये लेकर वो घर के अंदर गुश गया घर में सारी चीज़े देखती हुए वो जिया के रूम में आया उसके रूम में मैप लगा था जिस जगा पर वो जाना चाहती है इसमें सारी जगा पर पॉइंट करकर रखा है कैंग इमेजिन करता है कैंग चाहता था कि जिया जिस भी प्लेस पर जाए वहास उसे पोस्ट कार्ड भेजे देखते देखते ही जिया फिर से घर में वापस आगे वो और उसकी मदर एक दूसरे के साथ जगड रहे थे जिया बता रही थी कि मुझे इस तरकी की लाइफ नहीं जीनी पर उसकी मदर उसे फोर्स करती है अगली दिन कैंग फिर से जिया का पीछा करता है वो कैफे में गई और कैफे ओनर के पास रो रही थी इसके बाद वो जहाँ भी जाती है उसका पीछा करता है पीछा करते करते कैंग को फिर से स्टेंजर से मैसेज आया इसमें लिखा था मुझे पता है कि तुम क्या कर रहे हो कैंग की जिया पर नज़र रखते हुए फोटो उसने निकाली हुई थी कैंग वंडर करता है कि यह हो कुन सकता है वो सब पर शक करने लग गया था इसके बाद वो जिया का पीछा करते हुए जहाँ पर ओ काम करती है वहाँ पर पोहँच गया उसने नोटिस किया इस ओफिस में वेकेंसी से वो हमेशा जिया के पास ही रहना चाहता है उसे और भी जान लेना चाहता है तो इसी वज़े से यहाँ पर अपलाई कर देता है जॉब मिलने के बाद स्टीट पर जाकर अलग अलग लोगों के सर्वे लेने का उसका काम था यह सम्मीट करने के लिए उस जिया के पास आया जिया कहती कि तुमने बहुत ही कम सर्वेज लाए तो अब क्या था कैंग अगली दिन बहुत महिनत करता है उसने बहुत सारे सर्वेज लाए ये काम करते करते जिया के घर के कारपेट की वाशिंग जिस जगा पर हुई थी वो जगा उसने देखी यहाँ पर वो इंक्वारी करने वाला था तभी उसका फ्रेंड उसे मिल जाता है कैंग कहता है कि जुली को भी बुला लो कैफे में कैंग ने देखा कि उसके हॉस्पिटल की नर्स, कैफे ओनर और उसके फ्रेंड्स भी थे वो इनी सब पर शक कर रहा था उसने फिर स्टेंजर को मैसेश किया कि तुम्हें सब कर क्यों रहे हो स्टेंजर का रिपला है कि मैं तुम्हें हेल्प करना चाता हूँ ये रिपला आने के बाद कैंग सब के फोन कहा है ये देख रहा था बाकी लोग काम कर रहे थे और उसके फ्रेंड्स की फोन ही टेबल पर थे इसका मतलब है स्टेंजर इन मेंसे कोई भी हो नहीं सकता आज कल तुम्हारे फादर काम पर क्यों नहीं आ रहे हैं। जिया बुछती कि तुमने ऐसा क्यों कहा। वो कहता है कुछ लोग तुम्हारे फादर के बारे में बात कर रहे थे। जिया कहती कि मेरे बारे में भी बोल रहे होंगे। सब को लगता है कि मेरे फादर की वज़े से ही मुझे जॉब मिला जिया उसे बता थी कि मेरे फादर सिर्फ जरा बीमार है वो थोड़ी देर में वापस आ जाएंगे इसके बाद नेक सीन में जिया लंच कर रही थी तो कैंग उसके पास आ गया उसे बुशता है क्या कल रात तुम फ्री हो उसे एक अच्छे से रेस्टॉर्ण में लेकर जाना जाता है तब ही जिया की मदर वहाँ आ गई थी बहाँ जाकर जिया उसे बात करती है और फिर वो वापस आई वो कैंग के साथ डेट पर जाने के लिए मान गई थी जी आके जाने के बाद कैंग को मैसेज आया मर्डरर के साथ मजे कर रहे हो ये दोनों एक साथ बेटे थे इसकी फोटो भी स्टेंजर ने उसे भेजी हुई थी कैंग जल्दी से काउंटर रवोशता है कि यहाँ पर कौन बेटा था उसे पता जला कि एक लड़की थी जो ग्लासेस पहन थी उसकी फ्रेंट जूली भी ग्लासेस लगाती है तो उसे लग रहा था कि शायद वही होगी वो उसे वीडियो कॉल लगाता है पर उसने देखा कि जूली अपने घर पर थी अगली दिन फिर जूली और कैंग ये दोनों डेट पर आये एक दूसरे से बात है करते है जूली ने का कि मैं इस वर्ड में अलग-अलग प्लेसेस घुमना चाहती हूँ कैंग जी जी इस प्लेसेस पर जाकर आया था इन सारे प्लेसेस के बारे में उसे बताता है कहता है लाइफ बहुत ही शॉर्ट है हमें अभी के अभी से जी लेना चाहिए हम पर्फेक्ट मुवमेंट का वेट नहीं कर सकते है अगर हमने इसा नहीं किया तो बाद में हमें रिग्रेट करना पड़ेगा ये बात जुली को पसन आती है इनकी डेट बहुत अच्छी गई थी वो अब घर जा रही थी तो कैंग ने कहा मैं तुम्हें घर तक छोड़ देता हूँ उसे उसके स्ठीट का भी नाम लिया था इस पाद जुली बहुत ही सस्विशेस होकी वो कहती है तुम्हें मेरे बारे में बहुत सारी चीज़े बता है मैं कहा रहती हो, मैंने इसके बारे में तुम्हें नहीं बता है ता कैंगे चोरी पकड़ी कि उसे honestly सब कुछ बताता है वो गयता है कि मेरा accident हुआ था मैं तुम्हारे घर के सामने के हस्पिटल में था मैं तुम्हें फर्स टाइम देखा तो तुम मुझे बहुत अच्छी लगी थी मैं तुम्हें बहुत ही interested हो गया मुझे जब पता चला कि तुम कहा पर काम करते हो तो तुम्हारे पास रह सको इसलिए मैंने वही पर जॉब ले लिया मैं तुम्हें बहुत लाइक करता हो ये सब सुनकर जुली ने उसे गले लगा लिया इन दोनों को हग करते हो कि जिया के मदर के बॉड़ीकारस ने ने देख लिया वो बहुत जादा गुस्सा हो गए थे क्यांग को वार्निंग देते है कि जिया से जर्द दूर रहना अगले दिन क्यांग जब काम पर गया तो जिया उसे कही भी नहीं मिलती उसका घर भी बन पड़ा था इसके बाद वो directly cafe owner से आकर बात करता है वो से कहता है कि मुझे पता है कि तुम और जिया friend हो वो कुछ trouble में तुम्हें मुझे help करनी पड़ेगी cafe owner ने का कि जिया को पता है क्यों मुझे कहा डूंड सकती है अगर उसे मेरी जरूरत होती तुम मुझे ढूंड लेती एक cafe owner कैंग को warn करता है कि उसे जरा दूर रहो तुम उसके लिए सही नहीं कैंग जिया से फिर से मिलना जाता था पर मिलने का कोई भी वे नहीं है तो फिर वो directly construction site पर पहुचा ये construction site जिया आपने bedroom से देख सकती है तो यहाँ बर उसने एक sign बना लिया पास जो cafe है इस cafe का assign था फिर वो इस cafe में जाकर राद बर wait करता है बाहर बारिश होने लग गई थी यही बर वो खड़ा होकर wait कर रहा था सुबा होने के बाद finally जिया उसके पास आगी वो कहती कि तुम पागल हो राद बर वो ही बेटा था यह दोनों एक दुसरे को गले लगा लेते है जिया कहती कि अब उस घर में मैं नहीं रह सकती जेज भी जगावरे जाना चाते थे डारिक लिए उस जगावर निकल जाते कैंग जिया को एक बीच दिखाने के लिए लेकर आया वो गहता है जिस दिन मेरा एक्सिडन्ट हुआ था मैं इसी बीच पर आ रहा था मेरा एक्सिडन्ट नहीं होता तो मैं तुमसे नहीं मिलता वो गहता है तुमसे मिलने के लिए फिर से मेरा एक्सिडन्ट हो फिर भी वर्थिट होगा ये दूनों एक दूसरे के साथ बहुत एंजॉय करते है रात में होटेल में आकर इंटिमेट हो गए इसी तरीके से इनकी रिलिशन्शिप डेवलोप होती गई अब एक मंध हो चुका है ये पूरा मंध होटेल में ही थे यहाँ से जाने के लिए कैंग जरा अफसेट था तो जिया कहती है क्यों न हम और एक मंध रुख जाए कैंग इसके लिए एक्साइड़िट हो जाता है होटेल का सारा बिल जिया ने पेक किया ये फिर से बहुत एंजॉय करते है एक दिन घुमते घुमते कैंग को एक बाइक बहुत पसनाई जिया और कैंग अपने रूम में थे कैंग उसके ड्राइंग बना रहा था जिया बुच्ते है तुम मेरी ड्राइंग क्यों बनाते हो कैंग ने का मुझे हर एक beautiful चीज की drawing करना अच्छा लगता है जिया फिर उसे नीची लेकर गए वसमें कैंग के लिए वो bike buy कर ली थी वो इसके लिए बहुत ही excited हो गया यह दोनों फिर ride के लिए जाते है कैंग फिर wonder करता है कि जिया के पास इतने सारे पैसे आते कैसे है वो तो कोई भी credit card विगरा भी use नहीं कर रही जिया इस बात को पूरी दरीके से ignore कर देती है अब कैंग को फिर से stranger का message है इसमें लिखा था कि जल्दी से फिर से टाउन में वापस आ जाओ वरना जिया ने जो भी क्या है इसके बारे में सब को बता दूँगा कैंग इस stranger से मिलने के लिए city में पहुचा पर जिया के मदर के bodyguards उसे देख लेते है वो वहाँ से भागा पर bodyguard ने उसे पकड़ लिया था उसे बहुत मारते है उन्होंने उसे warning दी कि जया को फिर से वापस लेकर आओ वो वेचारा injured था तभी उसकी mobile पर एक वीडियो आता है ये वीडियो उस construction site का है और इस stranger उस construction site को खोद रहा था ताकि जया ने जो back गाड़ी थी हूँ बाहर आ जाए कैंग भागते भागते जल्दी से वहाँ पर पहुँच गया पर इस stranger वहाँ से भाग जाता है कैंग इस गड़े को भरने लग गया था पर construction worker ने notice कर लिया यहाँ पर पुलिस वगरा भुलाय जाते ये गड़ा खोदने के बाद उसमें से एक dead baby निकला कैंग को इस बात से बहुत बड़ा शौक लगता है इस सब की investigation हुई तो पुलिस को बता चला क्यों baby already dead था आगे के hospital से baby का specimen चोरी हुआ था और यहाँ पर guard दिया गया है जहाँ ये सारी चिज़े figure out नहीं कर पाता वो फिर directly हो hospital में बहुँच गया नर्स पर बहुत जादा गुस्सा हो चुका था कहता है तुम्हें ये सब मेरे साथ कर क्यों रही हो क्या वो baby तुमने ही गाड़ा था नर्स कहती कि मैंने कुछ भी नहीं किया है बेवी का specimen hospital से गायव हो चुका था जिया के father इस hospital की owner थे वो कहती है कि जिया के father ने इसके बारे में report करने के लिए मना किया था कैंग ने नर्स को उसके साथ जो भी हो रहा है ये सारी चीज़े बताए नर्स कहती कि अगर तुम्हें लगता है कि जिस stranger ने तुम्हें message किया है वो और इस baby को चुराने वाला एक ही person है तुम्हें बताए कि वो कोन है security footage से में पता चल गया था कि baby को किसने चुराया था डारेक्टर ने मुझे इसे report करने से मना किया क्यूंकि उसकी daughter ही थी ये सुनने के बाद कैंग डारेक्ली जिया के पास बोचता है पर जिया के बास Julie आई हुई थी उसके हाद में acid है Julie पुछती है कि अपने फादर को मारने के बाद तुमने बोड़ी का क्या किया जिया ने कहा कि उस बैग में बच्चों के खिलों ने थे Julie इस बात को मानती नहीं तब ही वहाँ पर कैंग बोच चुका था जिस stranger का कैंग को मैसेज आ रहा था ये Julie इती उसे कहती है तुम अपने आखों से जो भी देख रहे थे उस पर बिल्यू नहीं कर पा रहे थे मैं चाहती थी कि जिया के फादर की बोड़ी मिलने के बाद तुम्हें पता चल जाए कि जिया एक killer है मैं तुमसे प्यार करती हूँ इसी वज़े से सब मैंने किया कैंग figure out नहीं कर बाता कि उसने जो भी देखा था ये Julie को कैसे बता था Julie कहती है तुम्हें मैंने जो scope दिया उसे मैंने एक camera install कर दिया था उसके phone में भी उसने एक tracker लगा दिया है Julie भी हमेशा उसका पीछा कर दिया थी हमने movie में देखा था कि कैंग को जब शक आया था तो उसने Julie से डारेक्ली वीडियो कॉल पर बात की थी इसके explanation में Julie कहती है कि मेरा friend ये सब करने में मुझे help कर रहा था इनके पास और एक mobile था इस वज़े से कैंग कुछ भी figure out नहीं कर पाया Julie का friend भी हाँ पर पहुच जाता है उसे समझाने की कोशिश करता है वो भी उसे बहुत प्यार करता था कैंग को Julie की feelings के बारे में पता नहीं था इसके लिए उस्वारी कहता है जिया भी उसे समझाने की कोशिश करती है कहती है तुम बहुत ही lucky हो self submission हो तुम्हें मेरी तरह किसी पर भी depend रहने की जरूरत नहीं है वो कहती है मैं सिर्फ कैंग का फायदा उठा रही थी मैं मेरी लाइफ से बोर हो चुकी थी तो मुझे कुछ चेंज चाहिए था Julie और भी ज़्यादा डिस्टरब होगी उसके हाथ में acid था जो अपने आप पर वो डालने वाली थी जिया जल्दी से उसे इसके हाथ से निकाल लेती है तो उसका खुद का हाथ भी थोड़ा सा burn हो गया था इसके बाद police school आया गया और Julie उनके साथ चली जाती है सबके जाने के बाद कैंग जिया से बात करता है कहता है तुमने अपने फादर को मार डाला पर फिर भी मुझे इससे कुछ भी फरक नहीं परता कि तुमसे प्यार करता हो और तुमारे साथ ही रहना चाता हो जिया कहती कि अभी अभी मैंने तुम्हारे बारे में जो भी कहा ये सब कुल चीजे सच थी मैं सिर्फ तुम्हारे यूज कर रही थी इसके बाद वो अपनी मदर के साथ गाड़ी में चली जाती है क्यांग उसी इस तरीके से जाने नहीं दे सकता था उसने भी उसका पीचा किया वो गाड़ी रोग नहीं रही थी तुम मोटर साइकल को आगे किया और अपना एक्सिडन्ट करवा दिया जिया उसके पास है कहती है ये सब तुम कर क्यों रहे हो गाड़ी से जिया के साथ उसके फादर में निकलते है फादर ने का तो इतने दिन तुम इसके साथ थी जिया कहती कि क्या मुझे हग नहीं कि मैं किसी से प्यार कर सकूँ फादर जिया से गहते तुम जो जाओ वो कर सकती हूँ पर मैं चाहता हूँ कि तुम मेरे साथ चलो जिया कैंग के पास ही रुकी उस राद जो हुआ था इसके बारे में जिया उसे बताती है वो कहती है एक्चुल में वो आदमी मेरा फादर नहीं है मैं अगर उसके घर में रही तो लोगों को शक होगा इसलिए हमने उस टोरी बना दी है जिया और इस बिजनसमैन की अलग रिलेशन है ये बिजनसमैन उसे बहुत सारे पैसे देता है इसके बदले में जिया उसके साथ इंटिमेट होती है उसके घर में रहती है कैंग को बहुत बड़ा शोक लगा जिया कहती कि मैं प्रेगनंड थी जिस राद तुमने देखा था मेरी और बिजनेसमैन की बीच में फाइट चल रही है उस रात में बहुत जादा डिस्टरब थी मेरी मदर को लग रहा था कि बिजनेसमैन अब मुझे छोड़ देगा इसी वज़े से वो गुसा हो गई थी पर उस बिजनेसमैन ने कभी भी जिया का साथ नहीं छोड़ा उस रात कैंग जब स्कोप से नज़र रख रहा था तभी ओल्ल मैन ने उसे स्कोप ले लिया था उतने टाइम में बिजनेसमैन ने अपने बिमारी की वज़े से खुन की उल्टिया की थी उसे कैंसर था इसके बाद उसका इलाज करने के लिए वो बिजनेसमैन वहाँ से चला गया था जिया बहुत ही डिस्टरब थी वो पहले ही अपने बेबी के लिए बहुत सारे खिलों ने लेकर आई थी तो सारे खिलों ने उसने एक बैग में डाले उसने अपने बेबी के सारे toys as a farewell पास के construction site में गार दिया यही सारी चीज़े कैंग ने देखी थी वो गहती में मेरी life में सिर्फ change चाहती थी और फिर वो कैंग से मिली कैंग पूछता है क्या कभी तुमने मुझसे प्यार किया था जिया इस पर गुझ भी नहीं बोलती जिया ने decide क्या है कि बिजनेसमैन के साथ ही रहना चाहती है वो बेचार हार्ट ब्रोकन होकर वहाँ से चला क्या फिर से अपने college को continue करता है इसके बाद movie में directly 10 साल बीच चुके है वो फिर से जिया के घर के बाद के पास की कैफे में ही आया जिया अब वहाँ नहीं रहती वो कैफे Honor को देखता है तो उसने अब नर्स के साथ शादी कर ली थी और दोनों बहुत ही खुश थे कैंग ने उसे बात की जिया के बारे में पूछा कैफेएणर कहता है कि businessman की last day में जिया ने उसका बहुत खैल रखा actual में businessman को उसकी company में उसके partner ने धोका दिया था ये case भी चल रहा था इसमें भी जिया ने उसे support किया ये case वो businessman जीत गया बाद में उसकी date होगी और जिया घर छोड़कर चली की कैंग पुछता है कि अब वो कहा है कैफे उन्हार ने उसे कहा कि वो अलग-अलग प्लेसेज घूमती रहती है हर जगा से तुम्हारी लिए पोस्ट कार्ट भेशती है उसे पता था कि कभी ना कभी तुम इस कैफे में वापर्स आओके है कैंग रियलाइस करता है यह 10 साल पहले उसकी एच कम थी उसकी एजुकेशन कमप्लीट नहीं थी जिया चाहती थी कि अपनी लाइफ में वो आगे जाए वो अब सक्सेस्पूल है और जिया की लोकेशन भी उसके पास है वो शूर था कि जब वो वहाँ जाएगा तो जिया उसका वेट कर रही होगी यह दोनों फाइनल एक दूसरे से मिल गए जिया हमेशा से उससे प्यार करती थी पर बिजनेसमैन बिमार था उसे इस तरीके से छोड़ कर वो नहीं जा सकती थी इसलिए उसने उसका खैल रखा कैंग को भी अपनी लाइफ डेवलोप करने का एक अच्छा सा चांस उसने दिया इसके बाद यह दुनों फिर से मिले इसे के साथ इस मूवी के हैपी इंडिंग हो जाती है अगर आपको एक्स्प्लेशन अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा रहे बहुत सारी मूवीज लेकर आते रहे तो तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दोने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक नेमूवी के साथ तब तके लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये